हेलो दोस्तो मैं डॉक्टर रंजीत से यह आप मेरी grammar book का cover face देख रहे हैं और जब मैं सुभे को video record करता हूं तो घर में सभी लोग सो रहे होते हैं उस समय बहुत तेज बोलना allowed भी नहीं होता है और थोड़ा ठीक भी नहीं होता है क्योंकि सभी जाग जाएंगे सबको अपनी थोड़ी देर के बाद जाकर duty जाना होता है तो मैं धीमे भीमे बोल कर अपनी बात को कह लेता हूँ अगर आप earphones use करेंगे तो निश्चत ही आपको मेरी बात समझ में आएगी तो दोस्तो ये grammar book का cover face है और इसी book से मैंने आज आपको बताया है कि आपको adjective का chapter तयार करना है तो दोस्तो adjective के chapter में क्या-क्या content है वो आपको मैं show कर रहा हूँ ताकि आप अच्छे से समझ सकें अच्छे से पढ़ सकें अच्छे से तयार कर सकें और जिनके पास book available हो गई है वो अपनी book से पढ़ें और बहुत सारे students जोने online order कर रखा है त्री से फोर डेज में delivery है जिनकी book नहीं पहुंची है उनकी book आज बिल्कुल ही उनके पास पहुंच जाएगी तो आप एकदम निश्यंत रहें अब मैं आपको content दिखाता हूँ adjective के chapter के दोस्तों ये adjective का chapter है मेरी इस grammar की book से आप इसको बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे adjective की definition दी हुई है रेन मार्टिन ने क्या कहा है बिकी बीदिया ने कहा है adjective क्या होता है position क्या होती है adjective की आप जानते है normally ये उस noun से पहले आता है जिसको ये qualify करता है लेकिन इसकी positions कुछ अलग-अलग भी हो सकती है जो की बाद में define किया गया है adjectives कितने प्रिकार का होता है तो basically दो तरीके का descriptive and restrictive descriptive में केवल adjective of quality आता है बाखी सभी restrictive adjectives होते है तो वो सारे दिये हुए है इसमें adjective of quantity है adjective of number है demonstrative adjective है interrogative है emphasizing है exclamatory है दोस्तो पिसली बार इन ही में से questions पूछे गए यहाँ पर जो underline है यह लाइन यही last year पूछा गया था TGT 2016 के exam में यह adjectives denote the quality kind or condition of nouns यही पूछा गया था यह definition पूछी गई थी last year तो आपको concept बहुत अच्छे से clear करने है आपको बहुत अच्छे से learn करना है और आप इसको पढ़ते चले आएंगे एक एक चीज को समझ लेंगे बहुत अच्छे से adjective of quality क्या होता है यह पढ़ेंगे adjective of quantity क्या हो इस में से concept उठा कर पूछा था उन्होंने अब पूछा था partitive adjective क्या होता है तो partitive adjective के definition आई थी वो definition यहाँ पर दी हुई है इस definition को आप अच्छे से समझेंगे last year के exam में TGT के यह पूछ लिया गया था concept इस book में concept बहुत है concept clear करने के लिए ही यह किताब लिखी गई है ताक का मतलब होता है ऐसे ही distributed numeral adjective है इसको आप पढ़ लें demonstrative adjective पढ़ लें अगर किसी adjective के अंदर सब adjectives भी है उसके और बहुत सारे रूप होते हैं तो उसको भी define किया गया है हमारी इस book में ताकि आपका कोई concept आपसे छूटे ना फिर interrogative adjectives है emphasizing adjective है exclamatory adjective है इनको आप पढ़ेंग adjectives को कैसे form करते हैं यह भी कई बार exam में पूछा जा चुका है जैसे यह p tell लिखाया है तो इसका आपको अच्छे से दयार करना है इधर भी आप देख सकते हैं experience और experienced exam में पूछा जा चुका है experience noun होता है और experience adjective होता है तो आप इस तरीकित को अच्छे से पढ़ाई कर लेंगे अच्छे से समझ लेंगे बॉब से adjective कैसे बनाते हैं यह भी कई बार exam में पूछा जा चुका है तो आप इसको अच्छे से पढ़ लेंगे और समझ लेंगे adjective के ही दो रूप होते हैं तो black भी adjective होता है और black is भी adjective होता है यह भी आप एक अच्छे तरीके से समझ लेंगे फिर comparison of adjectives और यह आप जानते हैं इसे degrees कहा जाता है जो adverb और adjective की बनती है तो उसका एक short रूप यहाँ पर दिया हुआ है बाकि इसका ब्रहध रूप जो है वो आपको जहां comparison of degrees दिया होगा बहाँ पर भी मिलेगा transformation अब बाकि यहाँ पर भी आपको पूरी तरीके से समझाया गया है कि comparative degree और superlative degree कैसे positive degree से form होते हैं ठीक और कैसे comparative superlative बरहाई जाते हैं किसी भी adjective का तो आप एक एक करके सारे rules पढ़ते चले आएंगे सभी अच्छे से learn करेंगे एक एक rule को साथ ही में कुछ ऐसे adjectives होते है जो comparative और superlative में अलग-अलग रूप ले लेते हैं और उनको कैसे use करते हैं यह भी यहाँ पर दिया हुआ है जैसे यह late, later, latest और later, last यह later, last यह position को show करता है ठीक है तो यह क्या difference है इनमें और उनका use कैसे करते हैं यह भी बहुत minutely समझाया गया है आपको इस book में इसके बाद आप देखेंगे few, a few, the few यह बहुत exams में आता है तो PGT 2010 के exam में the few का यह sentence आया हुआ था फिर little, a little और the little इनमें क्या difference है इसको आप अच्छे से पढ़ लेंगे अब बहुत समझदार है अगर आप पढ़ लेंगे तो आप बहुत सारी चीज़ें समझाएंगे अपने आप ही पिर further and further in what the difference है इनका comparative और superlative कैसे बनता है nearest और next in which a difference इनका comparative and superlative कैसे बनता है each and every इनका use कैसे होता है यह सारी चीज़ें शमने यहां पर समझाए गई है some का use कहाँ कहाँ होता है any का use कहाँ कहाँ होता है कोई भी ऐसा सब्द कोई भी ऐसा conjunction कोई भी ऐसा word छोड़ा नहीं गया है जिसको आपको define न किया गया इस book में इसके बाद आपको सारे any और some के सारे uses दिये गया है with examples फिर fewer or less इनका use कहाँ कहाँ होता है no less than का use कहाँ होता है much और many का use कहाँ कहाँ होता है फिर articles का chapter आजाता है adjective में क्योंकि यह भी adjective का party होता है यह articles भी noun से पहले ही आते हैं फिर यह noun से पहले आने वाले articles का chapter है इनको आप अच्छे से पढ़ लेंगे article a and the और a और n का use पढ़ देंगे article दा का use पढ़ देंगे बहुत अच्छे से इसमें जो लिखा है T13 तो TGT 2013 के exam में यह आया था और इसमें आ जो था इसको आपको fill करना था fill in the blanks में इस तरीके से इसमें सारे rules दिये हुए है article दा से सम्मंदित पर last में आप आज आएंगे तो omission of article दा के बारे में भी बताया गया है और repetition case of articles करीब articles को repeat कर देते हैं आप कहां-कहां repeat होता है कहां-कहां नहीं होता है उसके क्या rules हैं वो भी यहां पर बताय हुए है तो इनको आप बहुत अच्छे से तयार कर लें तो दोस्तो इसके contents मैंने आपको शो कर दिया है आप इन contents को देखकर खूब अच्छे से study कर लेंगे जिनके पास book मिल गई है वो book से study करेंगे जिनको book नहीं मिली है वो इस video के थूँ study करेंगे तो thank you friends thank you very much दोस्तो लाइफ बहुत busy है उमीद है आप सब भी अपनी life में बहुत busy होंगे एक moment भी अपना खराब नहीं कर रहे होंगे so thank you friends thank you very much